पाकिसान सुप्रेम कोर्ट के अठार में चीज़ पर बाके वर्स अमेरिका के स्टूडियो से असलाम अलेकुम। मैं हूँ आईशा खालिद और आप देख रहे हैं इंडिपेंडेंस एविन्यू। पाकिसान सुप्रेम कोर्ट के 18 चीफ जस्टिस इफ्तखार मुहमत चौधरी इस साल 12 दिसम्बर को अपने ओधे से रिटायर हो रहे हैं। उन्हें पाकिसान की अब तक की तारीख का सबसे तबील अरसे तक इस ओधे पर फाइज रहने वाला चीफ जस्टिस कहा जाता है। जनर्पवेज मुशर्फ के जेरे सदारत हलफ उठाकर उनके एक्पदार को एक तरह से लिजिटिमाइज किया था। सन 2005 में चीफ जस्टिस बना जाने वाले अफ्तखार मुशर्फ को जब दो ही साल बाद सदर पवेज मुशर्फ ने उनके होदे से हटाने की कोशिश थी तो वुकला की क्यादत में एक्टिविस्ट की एक बड़ी तादाद ने लॉयल्स मुव्मेंट चलाई जिसके नतीजे पर ही हमाई साथ मौजूद हैं सुप्रिम कोड के सीने वकील बैरिस्टर अकरम शेख आपी सुप्रिम कोड बार असोसियेशन के साबिक सदो होने के साथ इसके फाउंडिंग प्रेजिडेंट भी हैं इसके इलावा हमाई साथ सेपर मौजूद हैं और पाकिसान मुसिमली के यूएस चेप्टर के सदर अदीज शाह सकाइप पर हमें जोएन करेंगे कुछ ही दे में वाशिंटन डी सी में वाके फिंक टेंक यूनाइटिस टेट्स इंसीचूर पीस के सीने पाकिसान स्कॉलर ज़ीज़ की खासी मौतबर समझी जाने वाली आलमी तंजीम इंटरनेशनल कमिशन ओफ जूरस ने इftekhar मुहम्द चौहदी के आर साला दौर के बारे में अथौरिटी विडाउट अकॉन्टिबिलिटी दस सर्च फॉर जेस्टिस इन पाकिसान के नाम से एक रिपोर्ट ज पाकिस्तान की आला तरीन अदलिया के एक खुत मुखतार इदारे के तौप पर उभरने की तारीव की है अक्रम शेक साहब मैं आप से पुछना चाहूंगी वो क्या चंद बड़े फैसले रहे सुप्रिम कोर्ड के चीफ जिस्स की सबराही में जिनकी बज़ा से अदलिया पहले से जादा इंडिपेंडेंट हुई आपका बहुत शुक्रिया मैं आपका शुक्र गुज़ार हूँ कि आपने सबसे पहले मुझसे ये सवाल किया मैं आपको ये कहूंगा कि सबसे बड़ा फैसला ये वो इनकार था जो इफ्तखार मुहमद चौज़ी ने जनम मुशर्फ के सामने नौमाच को किया और वो इनकार ये था कि मुशर्फ ने उनको इस अपनी गहर यकीनी सूर्टेहाल से अहुदा बरा होने के लिए किया सुप्रीम कोट उनको दूसरी मरतबा तीसरी मरतबा सदारत के आउदे के लिए इनतखाब में हिस्सा लेने की अजाज़त देगी या नहीं देगी और इस बारे में गहर यकीनी एक कैफियत रखते हुए उनको बलाया और उनको ये कहा कि आपके इसलाफ एक पिशावर के जजज ने शिकायत भेजी है तो मैं आपके इसलाफ मिसकॉंडक्ट की कारवाई करना चाहता हूँ मेरा ख्याल है बेतर है कि आप मुस्ताफी हो इसलाफ को मुषरण के सामने आँको में आँके डाल के इनकार करकी ये कहा कि आप मुझे जो चाहें कर दे जैं मेरे ख्यालाफ रफरنस ले आएं मैं अस्तीफ़ा नहीं दूगा यह था उनका पहला फैसला, यह उनका दाती फैसला था, और बाकी फैसले जो जो अदालती फैसले हैं, वो तो उनकी भाली के बात के हैं, और उन फैसलों में भी मैं यह समझता हूँ, कि यूमन राइट जो इंटरनेशनल कमिशन अफ जूरिश्ट एक वाकी मौतवर अदारा है, मैंने उसकी रिपोर्ट बहुत गोर से पड़ी है, उसकी रिपोर्ट में तनकीद का भी पहलू है, उनकी रिपोर्ट में तारीफ का भी पहलू है, और इस हसाब से वो मैं समझता को ज्यादा गेर मौनासिब नहीं है, मैं इस बात का पे बड़ा मेरा दो टोक यकीन है, कि आप तनकीद की अजाज़त दें लोगों को अपनी जाद पर, क्योंके मस्बत तनकीद आपकी इसलाह करती है, और मन्फी तनकीद नाकिद को दुनिया के सामने रुस्वा कर देती ह मैं चीफ जेस्टिस सिफखार मौम्मद चौज़ी की चादत में जो सुप्रीम कोर्ट जो है वो सोला मार्च या चोबीस मार्च को मार्द वजूद में आई उनकी बहाली के बाद, उनके ब्रदर जजज़स की बहाली के बाद, मैं ये समझता हूं कि उन्होंने जो एक फैसला ये किया कि उन्होंने किसी भी सूरत में एक्स्ट्रा कॉंस्टिचूशनल डिविएशन्स से काउंटिनेंस नहीं करना, उसको अप्रूब नहीं करना, ये मुलक की तारीख का एक बहुत बड़ा फैसला है, इसलिए कि हमारा मुलक अपने क्याम के निस अर्षा से मुकाम हासल नहीं कर पाए, जो हमारे अफराद जिसके मुस्तहिक थे, हमारे वी हैव एक्सिलेंट हीूमन कंटेंट और सबस्टेंस, हमारे लोग यहां, हमारे डॉक्टर्स, पाकिस्तानी अमेरिकन डॉक्टर्स, यहां अमेरिका के अंदर बहुत ही बलंद मुकाम रखते ह हमारे यहां एंजिनियर पूरी दुनिया के अंदर अपनी धाक बिठा चुके हैं, हमारे मज़़ूर दिल लगा के काम करते हैं, जब वतन से बाहर जाते हैं, तो वतन का नाम बलंद करते हैं, वतन के सफिर के हैसियत से काम करते हैं, लेकिन हमारा अपना वतन इस दौर में बहुत पीचे रह गया और उसमें अगर एक वज़े आप मुझसे पूछें तो वो उसकी एक वज़े यहां की फौजी आमरियतें और फौजी हुकमतें और कॉंस्टिचुशन के एक मौाहिदे को कागज का एक बेकार पुर्दस समझ के फैंक देने वाले हुकमनान थे जी कोई मेरा देख नहीं सकता मेरा कोई इशारा मैं किसी को इशारे में बात समझा नहीं सकता एक पहला फैसला दूसरी बात उनका दूसरा बड़ा फैसला यह था कि यह जो कॉंस्टिचुशनल बेनिफिट्स हैं यह कॉंस्टिचुशन डॉकुमेंट है 20 करोड लोगों के पहुँच के जनजीर अदल नहीं हला सकता तो जनजीर अदल को हलाने के लिए उन्होंने एक सूव मोटो हुमन राइट सेल जो है वो कायम कर दिया जिसने खबारात की खबरों पे लोगों के खतूत पे पहली दफा यह हुआ पाकिस्तान की तारीश में कि इस निजाम को इं का जिन्दा रहना ही एक मोजदा है जो जिसम और जान का रिष्टा बड़ी मुश्किल से काइम रखे हुए हैं वो एक खत लिखते हैं और सुप्रीव कोट हरकत में आ जाती है जी अक्टरम शेयक साब इस पे सो मोटो केसी जोंस के हवाले से तनकीदी मौजूद है इस पर ह में आला अदलिया जो है वो खासी बेबस भी नजर आई और अली अमेद कोट साब मैं आप से पुछना चाहूंगी कि बास केसे जैसे स्विस काउंट के केस में स्विस हकूमत को खत लिखने का मामला और अभी कोट के सामने ला पताफ रात का केस इस पसमंदर में जो सुप् प्रग्रामें बोलने का मौकर जिया लिखें जहां तक 14 साथ की बात है यकिनां पाकिस्तान की जुदिश्री ने बलके पाकिस्तान की स्विस्टीन उनका नाम एक बहुत आरिखी नाम के तोर पे याद रखा जाएगा मैं चुंगे उनके बहुत करीबी रहा हूँ कोईटा में हम मैंने उनको देखा है वो यहां पे उन्होंने वकालत की एड़ोकेट जनरल बने प्यूनी जजज हुए प्यूनी जजज फिर चीव जसिस उसके बाद सुप्रीन कोड उसके बाद इतिफाक से 9 मार्च के बाद ज 16 मार्च तक जब फिर मैं सुप्रीन कोड़ार का प्रेजिजन बना इस सारे दोर में मैंने उनको बहुत करीब से देखा हूँ मेरा उनको जोट जोट मेरा अपना एक सोचने का अंदाज है और एक प्लिटिकल एक्तिटिविस्ट होने 어ने के एक फकी की तोरब पे प्लिटिकल एक्तिविस्ट होने तर्फ लिए खालबान analytics होने बलके सारी जिम्दगी मैंने यही लोगों की खिदमत किया और सारी का चोभी साब आपको कुछ समझ आ रही है तो उन्होंने का क्या बात है मैंने का यहां लोग लीडरों के हाथ चुंते हैं लोग आपके गारी को चुंग रहे हैं उस सब्सक्राइब मेरी यही सोच थी आज भी गही है यह कोई ऐसे चीप जैसिस नहीं थे को जिनको एक से प्र यह एक तैरीक के नतीजे में थे एक इनकिलाब के नतीजे में थे लोग इनके साथ थे बुकला थे सीवल सूसाइटी थी सारी साफी मीडिया थी सब कुछ थी इनको जब पुब्लिक मेंडेट के साथ आय तो इनको हमेशा नीचे देखना चाहिए था मेरा इतराज हमेशा रहा है और मैं बिलकुल दक्र जब्लिक अनके सामें दिखा है उन्होंने ऊपर देखा उन्होंने कभी यह नहीं नीचे देखा कि पाकिस्तान में चूंके जैसे मैंने बहुत वड़ा बरसा जेलों में गुजरा है मेरा यह मुशाइदा है कि बहुत वो अगर सुप्रीम कोर्ट एक उनके पीने पुरी है या अदालत आल या हाई कोर्ट में पीने पुरी है बेगुना लोगा जार रहे हैं जैसे मेरा मुशादा मैंने का है और मैं वकील हुएसे भे मुझे लिम है वो बेगुना लोगों को गलावजा काफी अर्शे तक रखने का अगर जो भी रखेगा वो एक उसे गुना संदद हो रहा है एक जरुम संदद हो रहा है तो चौदी साथ में ये कभी इस तरफ तवज्यों नहीं थी स्विस बैंक के मामलों में इनकी दिल्चस्पी या दूसरे उसमें उससे आम आदमी जो कि कैर जेल में बन था अब जो अगर दो सोफों को साथ मिलाया जाए तो तक्रीबन एक ये इस तरह का छोटा सेल बनता है जिसमें वो कंडेंड डेथ पेनल्टी वाला जो कह दिया है वो उसमें रहता है जिसको सिरफ सुबा चालीस में और शान को चालीस में इसलिए बाहर निकाला जाता है हैंटकॉफ कि उसकी बलड रसर्कुलेशन हो अब इनका जिवार का होना चोटी साथ में तो इस तरफ तो कुई तबज्यू नहीं तो अगर अली अमद पूर साथ जो आपने इतनी मेहनत की लॉयर्स मुव्मेंट में आप इतने सरगरम रहे तो आपको क्या मैसूस होता है आज आप इफ्त पाकिस्तान की इस पाकिस्तान की जुडिशल जो एक सिस्टम हो एक ऐसे पैटरन के चलने क्लिए अब इसको जो है वाफस पर ये कुल्टा नहीं गुनाया जा सकता मगर यह है कि मैं तो बहुत शुरूर मैं उस वक्ट भी जबके मैं सुप्रीम कोट का सदर था उस वक्ट भ पार बार मैंननकों का तो वजो धिलाइन और बड़े अपने अंदाज में मैंने बात की बजात और पे सख्त भी मैंने बात की कि जो आप लोगों का काम है आप वो कहें हैं आज बिकुश सुप्रीम कोट बहुत इंडिपेंडंट है बहुत पाक्तवर है और और बड़ी उस का मुला 50-50 परसंट है, मगा हाकिकतन ऐसे नहीं है. जी कुछ साब, इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज में अदील शाह साब मौजूद हैं, जो के युएस चेप्टर औल पाकिसा मुस्लिम लीग के प्रेजिडन्ट हैं, अदील साब रिटार जनर्र परवेस मुशरफ पाकिसान के साबिक सदर आपके लीडर हैं, मैं आप से जा में चंद दिन रह गए हैं, तो ऐसे में परवेस मुशरफ के खिलाव गदारी के मुकदमे को निम्टाने का जो काम है, वो भी उनकी प्रियरिटीज में, अफ्तखार महमद चोहदरी की सुप्रिम कोड की प्रियरिटीज में से एक है, आप उनकी लेगसी को किस तरह से देख हैं, शुक्री आपका बद बलाने का यहां पर, इसमें तो कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तान की आवाम के लिए और रियासित के लिए इंडिपेंडेंट जुडिशरी का क्याम और उसका चलना एक लाजमी बात है, और सेपरेशन आफ स्टेट के अंदर जो पावर की जो उसको मेंटेन करना, कायम करना यह भी एक लाजमी बात है, इसमें कोई दो राय नहीं है, अब आजाते हैं आप चोधरी सिखार साहब के उपर, तो अगर जिस दिन जनरल मशरफ साहब ने उनको बलाया था, और उस दिन वो अगर चले जाते जुडिशल कमिशन के सामने और सफाई पेश करते हैं, तो वो एक ऐसी रसम होती जो पाकिस्तान के जुडिशल सिस्टम को और मदबूत करती, उसके बरक्स वो पबलिक में चले गए और वहां से नतायच जो है, वो यह निकले, कि आज पाकिस्तान एक माशी और स्यासी और सिक्रिटी के बहरान का शिकार हो यह है, कि यह में देखना पड़ेगा कि चौजरी अफिकार साब की जो शख्सियत जो है, वो बहुत बड़ी है मीडिया के जरीए से, इसमें को शुबा नहीं है, लेकिन क्या उन्होंने कैपैसिटी बिल्डिंग की है, जुडिशरी की, क्या उन्होंने जो को एफिशन बना बड़ी है, बड़ी तगड़ी है, यह इसका हल नहीं है, जी, अदिशरी शाह साब, यहां पे मैं अकरम शेख साहब को दुबारा शो में शामिल करना चाहूंगी, अकरम साब, यह जो अदीशरी शाह साब कह रहे हैं, कैपैसिटी बिल्डिंग के हवाले से, और जजजिस को हजारों, बारा हजार मील दूर पर बैटके यह बात कहना, कैपैसिटी बिल्डिंग नहीं की, यह की है, और विदाउट गोइंग थू दू दू प्रॉसस और विदाउट गोइंग थू दू दू मिल, मैं समझता हूं, यह कुछ ज़्यादा अच्छी जज्मिन नहीं है, कै प्रेस्टी बिल्डिंग यह है, के हमारी सुप्रीम कोट का, किताब के अदर लिखा हुवा वक्त है, नौ मझे से लेकर एक बज़े तर, सुप्रीम कोट नौ मझे से लेकर, शाम छे बज़े तक भी बیٹھती है, यह पहली दफ़ा हुआ है, किताब के अंदर तबदीली नही आई अमल के अंदर ये तब्दीली आ गई है और ये तब्दीली ऐसी है जो नीचे से उपर की तरफ नहीं आई बलके उपर से नीचे की तरफ जा रही है हाई कोट के जजज सावान भी अब ये समझते हैं कि हमारा ब्रेक का टाइम एक बज़े नहीं है डेड़ बज़े नहीं है केसे निप्टाना हमारी फर्स्ट प्रियार्टी है मैं तो ये देखता हूँ कि आज जो मुकदमे मैं दायर करता हूँ वो तीन महीने के अंदर फैसला हो जाते हैं कुछ पराने मुकदमात पड़े हैं जिन में मैं अपने साथी वकला को और अपने आपको जुमदार समझता हूँ उस ताखीर का जो उन मुकदमों के इंजाम दही में ताखीर होती है कि पेस्टी बिल्डिंग ओवरनाइट कहीं भी नहीं होती है को स्विच बटन नहीं है मैं एक बटन दबाओंगा और लाखो मुकदमात का फैसला एक बटन दबाने से रोशनी हो जाएगी और उनका फैसला हो जाएगा ये मुकदमात हैं तनाजाद माबैन अफराद हैं और तनाजाद माबैन फर्द और रियासत हैं इनका फैसला एक ड्यू प्रॉसस के तहत होना है अमरीका के अंदर भी मुकदमों का फैसला एक दिन में नहीं होता अमरीका के अंदर भी डेथ रॉस के ओपर पड़े हुए प मैं अमरीकी बार आस्यूसियेशन का गुजश्था 30 बरस तरहूं। मैं अंब मुझे उतना ही वकील समझे यहां युनाइटर स्टेट्स ऑफ अमेरिका में जितना मैं पाकिस्तान गंदर हुई। मैं अमरीकी नहीं हूँ, मैं होम ग्रोन इंडिजनस पाकिस्तानी हूँ. अकरण साब लेकिन जरूरत तो है वहाँ पर जस्टिस को ज्यादा स्पीडी करने के लिए तभी तो आपने का कोई प्रॉसस शुरू हुआ है, तो ये निचली कोर्स तक पहुचने में इस प्रॉसस को कितना टाइम लगेगा, आम अवाम तक महुचने में. मेरी गुजारिश ये है, मुहतरमा मेरी आप इलतजा सुन लीजेगा, आप हमारे कुछ हैंकर्स हैं जो बात मुकमल होने से टोकते हैं, उससे बात सामयीन तक और नाजरीन तक पहुचने ही पाती. श्याइक साफ दरश को कि इफ्तखार महम्मद चौदरी साब की बहाली के साथ सारे मुकदमाद जो लाखों की तादाद में हैं, वो आँख जपकने में उसका फैसला हो जाए, ये मुम्किन नहीं है. ये ट्राजीशन है. ये जो अरसलान का वाकए इनों ने बताया है, ये भी उस ट्राजीशन क ये एक लाजमी हिस्सा है. ये जब हम एक मुक्तलिफ तजर्बात से गुजरते हैं तो आपकी परिसनल लाइफ भी फोकस में आ जाती है. आपकी फैमली लाइफ भी फोकस में आ जाती है. आपके बच्चों की जिन्दगी भी फोकस में आ जाती है. मैं ये कहता हूँ कि ये वाकर उनमा हुआ है ये बहुत खुशकवार है ये बहुत हमारे लिए एक टर्निंग पॉइंट है अब इस टर्निंग पॉइंट में आपने नार था और सौथ में जंगल लड़ी है आपने एक्वैलिटी का कॉंसेप्ट बदला है एक वक्त में एक्वैलिटी था सदर जो है एक सियाफ हाम जो अमरीकी है, वो सदर है अमरीका का, तो अब मैं आप से यह अर्ज कर रहा हूं कि हमारी ट्राजिशन जो है, खुदा के वास्ते इसको इसको इसना वक्त दीजे, जी हम वक्त लगेगा कि हम एक स्मूथ ट्राजिशन करते हुए तो अक्रम साहब एक हमने अपनी सम अधालत की सब पुरूच कर दिए जल्दी से आपकी बात हमें समझ आ गई है किसमें वक्त लगेगा जी अदीर शाह साहब देखें एक तो बात यह है कि हमारे हैं काला प्रेजिएंट यह हमारे पस एक अमेरिकन प्रेजिएंट है तो अच्छा अकरम साहब बहुत मुर्जिज आदमी है आए रिस्पेक्ट हमालाट मगर मैं यह कोई आप से पलक जपकते की बात मैंने नहीं किये यह सालों से चोधरी स लगने आपर रहे हैं और मैं यह अमीद लगाता हूं कि ट्राइ Wisconsin में जानताओ।rement यह ना प्रासेस को सम़जता हो मुझा है कि अखथ लगता है कि ट्राइजिएट लेकिन कुछीज बहाсь का आपके जो रहाई हो जाएँ transit में जाए जन आपका परिस्पशण।िए बיब् लेकिन कुर्द साफ खुद गवाई दे रहे हैं कि उसमें कोई तबदीली नहीं आई है तो जब तक एक तो नहीं आपने इमेज तो बना दिया है जो डिश्री का मगर अक्च्वल कांटेंट डिवलप नहीं हुआ है जब तक आप उस पर फोकेस नहीं करेंगे और वामन नास को यह एहसास नहीं हुआ कि हमारे पास जडिश्री नहीं है जहां पर इंसाफ का कोई तसवर ही नहीं है तो आपको इंगेज करने लिए रखागा है जो आप पर असर अंदाव हो सब्सक्राइब जो आपके महौर को बदर देंगे वो खबर जो आपकी दुनिया का नक्षा तबदील करने वाली है वो खबर जानिये मुझ से आईशा खालिट से और मेरी उंगलिये बुरी तरह से फ्रीज हो रही है इस वज़े से हमें आपस अपनी गाड़ी की तरह भागना है बदलती हुए दुनिया साइंस किस तरह हमारी जिंदगियों में तबदील आ रही है अब्दुल अजीज कान, वोईस अफ अमेरिका वेल्कम बैक, आप देख रहे हैं इंडिपेंडिस हैविन यू हम बात कर रहे हैं आज के शो में इफ्तखाब मुहमद चौधरी की बतौट चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान आर साला का करदगी की यूनाइटिस स्टेट्स इंसिच्ट आफ पीस के सीनर स्कॉलर मुहित जूसुफ हमें जौइन कर रहे हैं स्काइपर्स के लावा सुप्रिम कोर्ट के सीनर वकील बैरस्टर अक्रम शे और साबिक सदर सुप्रिम कोर्ट बार असुसियेशन अली एहमद कुर्ट मौजूद हैं शो में टेलफोन के जरिए अमरीका में और पाकिस्तान मुस्मिली के सदर अदील चाहें सेट पर हमारे साथ मौजूद मौज पाकिस्तान से बाहर के दुनिया में और खास दोर से अमेरिका में क्या इमिज बना हमारी आला अदलिया का चीफ जसिस इफ्तखार मौमद चोहदी की सबराही में जी बहुत शुक्रिया देखिए किसी भी ऐसे शक्स को मापने का वत जो है वो मेरे नस्दीक थोड़ा सा उनके जाने के बाद होना चाहिए इस वक्त आप इन दे मॉमंट हैं आप देख रहे हैं कि उनकी रिटारिमंट है कुछ लोग उनसे बहुत खफा हैं कि उनने जुडिशरी को एक एक्टिविस्ट इंस्टिशन की तरह इस्तमाल किया सड़क पे लोगों का सिंटमंट देख के फैसले किये कुछ लोग ये कहते हैं कि उनी की वज़ा से जुडिशरी जो है वो अपने पुराने रूप से बाहर निकली है जिसमें वो बिलकुल प्लाइंट होती थी और उसका कोई ज़्यादा रोल नहीं रहा पाकिस्तान में एक स्टैंड लेने में कुछ चीजों में मेरे नजदीक जब आप आज से पांच साल बाद इस शक्सियत को देखेंगे तो आपको दो चीज़े नजर आएंगी एक ये कि जो तबदीली अद्लिया में आई है गो के वो आई एक एकसिडेंट की वज़ा से कि वो सद्ब मुशरफ ने जिस तरह उस मामले को हैंडल किया लेकिन जो तबदीली आई है वो इनके उस स्टैंड की वज़ा से आई और दूसरी चीज़ आप ये देखेंगे कि अद्लिया की शकल जो आज ये छोड़ के जा रहे हैं वो नहीं होगी पांग साल बाद अद्लिया भी एक सेल्फ करेक्शन प्रोसेस से घुजरेगी जब भी कभी ऐसे इंसिटूशन का एकुलिब्रियम तबदील होता है जब वो एक जगा से दूसरी जगा पे जाते हैं अपने नकता नजर में और अपनी ताकत में तो हमेशा एक वक्त आता है एक पीरियड आता है जिसमें वो अपनी हद से बाहर निकल जाते हैं और फिर आइस्ता आइस्ता वो सेटल डाउन करते हैं अपने नए रूप में तो अभी जहां ये छोड़के जाना है शायद वो वाकिए कुछ एक्टिविस्ट अंदाज में मेरे नजदीक जुनिशनी ने कई चीजों पर काम किया है पिछले दो या तीन साल में लेकिन वो फैसला दिया कि वो बहुत ज्यादा एक्जेक्टिव के हकूमत के जो डुमेन है उसमें चले गए हैं और वहां से वापस आना चाहते हैं कई चीजें वो जो करते थे वो अब नहीं करेंगे वो उनकी डुमेन में नहीं है तो यहीं आप यहां देखेंगे इस शक्सियत को आ अपने एक नए रूप में अगले दो चार पांच साल में आके बैठी हैं तैंकियू मुईत कुर साब इफ्तखार मुहमत चौदी एक जमाने में आपके लीडर रहे हैं आलमी सदा बब मकबूल और इंताही इहतराम की नजर से देखे जाने वाले एक इंताही आहम रहनुमा नेसल मेंडेला का कल इंतकाल हो गया नेसल मेंडेला ने 1994 में जनूबी आफरिका की सदारत संभालने के बाद कौमी मुफाहमत की पॉलिसी का एलान किया और इस पर अमल भी किया इफ्तखार मुहमत चौदी की चीफ जिस्स के तौर पर बहाली के बाद उनकी कारकरदगी पर ये कहकर भी तनकीद की जाती है कि इसमें मुफाहमत की कुछ कमी नदर आती है आपकी इस पर क्या राय है कुछ साथ बिल्कुल जी चौदी साथ की शखसित को हम कोईटे वाले जिस तरह जानते हैं और बिल्कुल हमारे जो अंदाजे थे उसी तरीके से चौदी साथ ने बहुत कम है बलकि उनका सोचने का अंदास कुछ और और इसी वज़े से जब मुंसिफ काजी या जज़ लिगे उपोर्ट साथ अगर आप उनकी शक्सियत से वाकिफ थे तो फिर आपने जो लॉयर्स मुव्मेंट में इतनी सरगरम कारकरदगी दिखाई वो किस के लिए थी कारकरा जinku से अगर में आपने जु़े ने की शक्राइब दूलॉयर्स यज़े ने से बहुत कारदगी धिर आपने सर नागरदगी शक्सियत का नवार्ट से पहले लिफ- dealer कि तार्ए की वर्ड़ा की बहुत बहुत वगलार की बहुत सबरदस्रे सरे तहरी थी बहुत जानदार एक तहरी थी जिसमें हामिद खान साभ हमार लीडर थे मैं हमेशा उनके साथ दाएं बाहरा और उसी तहरीक में जब मैं सुप्रे बुलुश्दान बारा उसे बार का सदर था नाने पाकिस्तान सुप्रीम कोट के वो तमाम फैसले, मुतनाजा, डिस्प्यूटिट फैसले जो थे, उन सब को नजर आफिश किया था, और उस सब के बार दुन्याग में बहुत बड़ी तस्वीरी और वैसे की खबर के लिहास, उसके बड़ी आमिया थी कि सुप्रीम कोट के फैसलों को सरकों पे जलाया जा रहा है, अब कर्म शेफ साथ से बड़े एतराम के साथ, उन्हों ने चीव चुप्री साथ की कि का शाम आड़ बजे च्छे बजे तक अडाल के रहे हैं, बहुत कम टाइम रहे गया शो खत्म होने में, तो मैं यह अद्श कर रहा था कि अडाल तो कबाली इनकों में आप हमाई पास इतना ही वक्त था शो का, अब शो का वक्त खत्म हो रहा है, नाज़ीन किसी और शो में इस गुफ्तकु को हम जाई रखने की कोशिश करेंगे, इस वद हमें अजाज़त दीजे, अलाहाफिस